बरेली में नकटिया पुल के पास बुधवार देर रात एक तेज रफ्तार डीसीएम ने पुलिस की गाड़ी को टक्कर मार दी। दरोगा और सिपाही गंभीर रूप से घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने दोनों को इलाज के लिए निजी अस्पताल में भर्ती कराया है। साथ ही डीसीएम को कब्जे में लेने के साथ ही हेल्पर को पकड़ लिया। वहीं हादसा होते ही चालक फरार हो गया। पुलिस के अनुसार दरोगा लक्ष्मण प्रसाद और चालक रामकुमार की पुलिस लाइन में तैनाती है। लाइन का काम निपटाकर दरोगा और चालक गाड़ी से बुधवार रात को सरकारी काम से बरेली से फरीदपुर जा रहे थे। इस बीच नकटिया पुल से पहले मंदिर के सामने तेज गति से आ रहे डीसीएम ने पुलिस की गाड़ी में सामने से टक्कर मार दी, जिसमें दरोगा और चालक गंभीर रूप से घायल हो गए, जबकि गाड़ी भी बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई। वहीं मौके पर पहुंची नकटिया पुलिस ने घायल पुलिसकर्मियों को पीलीभीत रोड स्थित एक निजी अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया। इस बीच हादसा होते ही डीसीएम चालक फरार हो गया, जबकि पुलिस ने हेल्पर को पकड़ने के साथ ही डीसीएम को अपने कब्जे में ले लिया है। इधर हादसे की जानकारी मिलते ही SSP Satyarth Anirudh Pankaj, SP city Ravindra Kumar, CO तृतीय साद मियां खां ने अस्पताल पहुंचकर घायल पुलिसकर्मियों का हाल जाना। फिलहाल पुलिस आगे की कार्रवाई में जुटी है।